नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी अस्तर ब्लाउज कटिंग एंड स्टिचिंग। तो यहाँ पे देखिए, जब हम अस्तर ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो ये जो साड़ी का कपड़ा है वो हमें थोड़ा बड़ा काटना चाहिए। अस्तर की हमें एकदम बराबर कटिंग करनी है और साड़ी का जो कपड़ा है या नेट का कपड़ा है उसको हमें थोड़ा सा बड़ा ही काटना है, क्योंकि जब हम सिलाई लगाते हैं उसको जोड़ते हैं तो वो कपड़ा छोटा पड़ जाता है। ये साड़ी के जो कपड़े होते हैं वो थोड़े फैलते हैं। अस्तर है वो हमारी मेन चीज़ है और उसको हमें अच्छे से काटना है पूरा नाप लेके, और जो साड़ी है या नेट है उसको हमें थोड़ा बड़ा ही काटना है। अब देखिए, जैसे हमारा ये ब्लाउज है तो ब्लाउज को हम इस तरीके से पहले नाप लेंगे, इसका इस तरीके से हमें रखना है। और यहाँ पे देखिए हमें ऐसे करके चेस्ट है वो देखिए 21 है, पीछे का पल्लर हमारा 21 है तो आगे का भी 21 है, तो ये हमारा हो गया 42 इंच का ब्लाउज। और यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो है 14 इंच। तो यहाँ पे देखिए पहले हमें लंबाई देखनी है, तो यहाँ पे हमारी जो लंबाई साढ़े पंद्रह इंच की है कपड़े की, तो बयालीस है, तो इक्कीस इंच पे हम एक निशान लगा लेंगे पहले। उसके बाद हम यहाँ पे गुंजाइश लेंगे, तो कपड़ा हमारा कम है, अस्तर कम है, तो दो इंच की रखेंगे क्योंकि हमें इसमें से बाजू भी निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे हमें कपड़े को छोटा बड़ा करना है इस तरीके से। उसके बाद देखिए हम इस तरीके से करेंगे। अब यहाँ पे लेंगे हम शोल्डर साढ़े पाँच इंच, क्योंकि इसका गला है वो डीप है। आरुमल लेंगे छः इंच और यहाँ पे हमें ऐसे गोलाई, गले की चौड़ाई हमें यहाँ पे ढाई इंच की रखनी है। गले का आगे का जो गला रहेगा वो हमारा सात इंच का रहेगा। इस तरीके से हम यहाँ पे हमने चौखुटा निशान बनाने के बाद आधा इंच की दूरी रखी है। सबसे पहले हम इसका जो शोल्डर है उसको अलग करेंगे, यहाँ से कटिंग करना है हमें, तो ये अलग हो गया। जो बड़ा पल्लर है हमारा वो आगे का है, जो लंबाई में छोटा वो हमारा पीछे का है। अब जैसे हमारा आगे का गला सात इंच का है, आधा इंच हमें यहाँ पे आरुमल का कटिंग करना है।
तेरह इंच पे हम यहाँ पे तीरे का निशान लगा लेंगे। एक इंच लेंगे हम यहाँ पे ऊपर की साइड और इसको देखिए हमें ऐसे नीचे की साइड लेके जाना है। अब हमें यहाँ पे टक्स का निशान लगाना है दस इंच पे। अब हमें अपना फिटिंग का कपड़ा निकालना है। हमारा फिटिंग का कपड़ा जैसे इक्कीस इंच है, इक्कीस का आधा करेंगे इस तरीके से तो आएगा यहाँ पे साढ़े दस इंच। ये हो गया हमारा फिटिंग का। साढ़े दस इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे सवा पाँच इंच आएगा, लेकिन हम आधा इंच छोड़ देंगे। हम यहाँ पे निशान लगाएंगे पाँच इंच पे। ये हमारी प्लेट एकदम बीच में आनी चाहिए। इसके बाद दो इंच की दूरी रखनी है हमें यहाँ पे, दो इंच की दूरी यहाँ पे और एक प्लेट हमारी यहाँ पे। यहाँ पे कैंची के कट। आधा इंच हमने यहाँ पे तीरा कटिंग किया है कि जब हम इसमें प्लेट डालेंगे तो ये पल्लर हमारा छोटा हो जाएगा और ये भी हमें थोड़ा छोटा ही करना इस तरीके से। ये हमारा आगे का पार्ट है। यहाँ पे हमें गले की चौड़ाई लेनी है ढाई इंच। गले की लंबाई हम यहाँ पे रखेंगे ग्यारह इंच और यहाँ पे रखेंगे हम साढ़े तीन इंच। इस तरीके से हमें चौड़ाई में गले को बनाना है। पीछे की प्लेट का निशान हम इस तरीके से लगाएंगे। और यहाँ पे लगा लेंगे कैंची के कट। इस तरीके से हमारा पीछे का भी तैयार हो गया। अब हमें बाजू निकालनी है। तो देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो है साढ़े पंद्रह इंच। तो हमें यहाँ पे कम से कम उन्नीस इंच की चौड़ाई रखनी है यहाँ पे चौड़ाई। तो हमारे पास ये कपड़ा है आरूमल का जो कटिंग का है, उसको यहाँ पे हम जोड़ देंगे, इस तरीके से जोड़ लेंगे। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, इक्कीस इंच। तो हमें उन्नीस इंच की चाहिए चौड़ाई। तो देखिए हमें क्या करना है, इस तरीके से हम इसको डबल करेंगे। तो यहाँ पे हम ले लेंगे दस इंच और यहाँ पे हमें निशान लगाना है तीन इंच पे कटिंग का।
और इसको हमें ऐसे ऊपर की साइड लेके जाना है। तो यहाँ पे जो लंबाई है हमारे कपड़े की वो साढ़े पाँच इंच की है। कपड़े की लंबाई साढ़े पाँच इंच की है तो साढ़े चार इंच की बाजू बन के तैयार हो जाएगी। अब हमने ये कटिंग कर ली। अब यहाँ पे जो भी टुकड़ा है वो लगा लेंगे, इसको यहाँ पे जोड़ लेंगे ऐसे, फिर यहाँ से कटिंग कर देंगे। और अगर आप अस्तर की पट्टी लगाना चाहें तो यहाँ पे जो भी कपड़े आपके बचे हुए हैं जैसे इस तरीके से, तो आप अस्तर की पट्टी लगा सकते हैं, या पाइपिंग लगाना चाहें तो साड़ी का जो कपड़ा है उसमें से पाइपिंग निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अस्तर की पट्टी लगाऊंगी। तो इस तरीके से हम कपड़े को तिरछा करेंगे पहले। अब हमें एक इंच चाहिए, तो हमने यहाँ पे एक एक इंच की पट्टियाँ काट ली हैं और इस तरीके से हम इसको जोड़ेंगे सारी पट्टियों को। दो पट्टियाँ काटेंगे हम हुक और काज के लिए, जो काज वाली पट्टी है और हुक वाली पट्टी है। तो यहाँ पे हमने डेढ़ इंच की चौड़ाई ली है और यहाँ पे दो इंच की चौड़ाई है। अब हमारा जो कपड़ा है साड़ी का उसकी कटिंग करनी है। तो ये देखिए एक साइड हमारे यहाँ पे डिजाइन है और यहाँ पे प्लेन है। तो हमें क्या करना है, जो पीछे का पल्लर है वो प्लेन रहेगा, बाजू पे रहेगी हमारी डिजाइन। तो हमें ऐसे करके रखना है अपना पीछे का पल्लर। जैसे मैंने आपको बोला थोड़ा सा हमें बड़ा ही काटना है। तो ये हमारा आगे का पार्ट है।
कपड़े को हमें ऐसे करके डबल करना है। तो यहाँ पे भी हमें जोड़ लगाना पड़ेगा, देखिए। तो इस तरीके से ही हमें इसको रखना है। इसकी भी चौड़ाई कम है और बॉर्डर है। तो यहाँ पे देखिए हमने बाजू भी काट ली है और यहाँ पे हमें थोड़ा कपड़ा चाहिए चौड़ाई में। तो ये हमारी बाजू भी कट गई और ये हमारा आगे का पार्ट है, ये हमारा नीचे का तीरा है, ये हमारा पीछे का पल्लर है। तो यहाँ पे मैंने आपको गले की पट्टी और हुक और काज वाली पट्टी भी बताई है। अगर आप इसकी स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बताएं, तो मैं आपको इसकी स्टिचिंग भी बताऊंगी। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। कुछ सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।